चुका है। पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान ने कला के क्षेत्र में राष्ट्रीय सम्मान, ये कला भूषण 2019 निम्नलिखित में से किसको दिया? नाम दिया गया योगेंद्र नाथ को दिया गया, धर्मपाल सिंह को दिया गया, राजकुमार जी को दिया गया या फिर राजेंद्र सिंह पुंडरीक को दिया गया है। आपको बताना कला का ये बढ़िया वाला सम्मान है और किसे दिया गया है। चार नाम आपको पढ़े गए, चार नामों में आपको सही जवाब क्या लग रहा है? तो कला भूषण के लिए आप सही जवाब किसे दे रहे हैं? कला भूषण 2019, तो राजेंद्र सिंह पुंडरीक सही जवाब है। D is the right answer लगाओ। फिर बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दो नंबर आपकी स्क्रीन पे है। पूछ रहा है राष्ट्रीय ललित कला अकादमी के वर्तमान अध्यक्ष या अध्यक्षा कौन है? नाम दिया गया सुधीर पंचारणे हैं, नंदलाल ठाकुर हैं, उमा नांदुरी हैं या फिर ज्योति भट्ट हैं। राष्ट्रीय ललित कला अकादमी की बात हो रही है, राष्ट्रीय मतलब दिल्ली वाली, तो सही जवाब अध्यक्षा होंगी उमा नांदुरी। तो सही जवाब बी के साथ लगाओ, B is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन तीन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा जा रहा है भारतीय चित्रकला का आलोचनात्मक इतिहास, ऐसी पुस्तक किसने लिखी? नाम दिया गया प्रयाग शुक्ल, ज्योतिष जोशी, रतन परामू या फिर राकेश गोस्वामी। भारतीय चित्रकला का आलोचनात्मक इतिहास जो लिखा जाता है मित्रों, किसके द्वारा लिखा जाता है? भारतीय चित्रकला का आलोचनात्मक इतिहास ये लिखा जाता है राकेश गोस्वामी के द्वारा। तो सही जवाब जो है डी के साथ लगा लो, D is the right answer बना लो। अगला क्वेश्चन चार नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा जा रहा है न्यूयॉर्क स्कूल, कौन? न्यूयॉर्क स्कूल की स्थापना कब हुई? नाम दिया गया उन्नीस सौ चालीस, अठारह सौ बासठ, उन्नीस सौ या फिर उन्नीस सौ चौहत्तर। न्यूयॉर्क स्कूल की जो स्थापना है मित्रों वो कब होती है? न्यूयॉर्क स्कूल की स्थापना तो आप जानते हैं कि जो न्यूयॉर्क स्कूल है इसकी स्थापना उन्नीस सौ चालीस के आसपास होती है। तो सही जवाब जो है फर्स्ट के साथ देना होगा, A is the right answer लगाना होगा। अगला क्वेश्चन पांच नंबर आपकी स्क्रीन पे है। आपसे पूछा जा रहा है कि राजपूत कलम के अंतर्गत किशनगढ़ शैली में 1750 ईस्वी में निर्मित बनी ठनी, बनी ठनी जो राधा का प्रतिरूप है, इसका लघु चित्र किसका है? नाम दिया गया सुरजन का है, बसावन का है, निहाल चंद्र का है या फिर निक्कू का है। आप जानते हैं राजपूत कलम का किशनगढ़ शैली का बढ़िया नमूना है बनी ठनी, और बनी ठनी किसने? तो निहाल चंद्र ने। सही जवाब निहाल चंद्र के साथ लगाओ, B is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन छह नंबर आपकी स्क्रीन पे है। पूछा जा रहा है आपसे कि station of the cross, station of the cross किसकी कृति है? नाम दिया गया सूजा की है, पिकासो की है, बार्नेट न्यूमोट की है या फिर एडवर्ड मुंक की है। स्टेशन ऑफ the cross की अगर बात होती है तो बहुत अच्छी रचना है और बार्नेट न्यूमैन की ये रचना है, तो सही जवाब बार्नेट न्यूमैन लगाओ, B is the right answer पाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन सात नंबर आपकी स्क्रीन पे है। पूछा जा रहा है मित्रों, तिरछी रेखाएं किस भाव को व्यक्त करने के लिए प्रयुक्त होती हैं? तिरछी रेखाएं स्थिरता दर्शाएंगी, गति दर्शाएंगी, तीव्रता दर्शाएंगी या फिर व्याकुलता दर्शाएंगी। आपको बताना है तिरछी रेखाएं क्या दर्शाती हैं, तिरछी रेखाएं क्या दर्शाती हैं। अगर तिरछी रेखाओं की बात होती है तो आप तिरछी रेखाएं किसे देखने के लिए प्रयुक्त करते हैं? आप जानते हैं कि जो तिरछी रेखाएं हैं मित्रों वो व्याकुलता दर्शाती हैं, तो सही जवाब जो है डी के साथ लगाओ, व्याकुलता इज द राइट आंसर। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन आठ नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। प्रश्न संख्या आठ आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है कौन सा स्थल इंडस वैली सभ्यता से संबंधित नहीं है? नाम दिया गया भीलवाड़ा स्थल, राखीगढ़ी स्थल, धौलावीरा स्थल या फिर हड़प्पा स्थल। इंडस वैली सभ्यता से संबंधित नहीं है। सही जवाब क्या होगा? भीलवाड़ा होगा। सही जवाब फर्स्ट के साथ बनेगा, A is the right answer लगाना। इसका भीलवाड़ा वाले बेल्ट का, ये राजस्थान का बेल्ट है, ये इंडस वैली सिविलाइजेशन संबंधित नहीं है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन पे आओ। अगला क्वेश्चन नौ नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा जा रहा है मित्रों कि पाल शैली के प्रमुख केंद्र कौन से थे? पाल शैली के प्रमुख केंद्र कौन से रहे हैं? आप जानते हैं बिहार, नेपाल और जो है बंगाल रहे हैं, कि महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला रहे हैं, गुजरात, मध्य प्रदेश या फिर राजस्थान रहे, या फिर उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात रहे। आपको बताना है पाल शैली। पाल शैली वही बंगाल में जो स्टेब्लिश होती है, गोपाल के द्वारा स्टेब्लिश की जाती है। उसका केंद्र कौन सा है? तो बंगाल है, उसके बाद बिहार है, उसके बाद नेपाल है। तो सही जवाब क्या बनेगा? First is the right answer होगा। ए के साथ सही जवाब लगा लो मित्रों। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन दस नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। प्रश्न संख्या दस कह रहा है उपवास में बुद्ध, उपवास में बुद्ध किस मूर्तिकला शैली का करती है? नाम दिया गया मथुरा शैली का, नाम दिया गया गुप्त शैली का, नाम दिया गया गांधार शैली का और नाम दिया गया शुंग शैली का। उपवास में बुद्ध की अगर बात होती है, उपवास में जो बुद्ध है ऐसी मूर्तिकला गांधार शैली में दिखाई देती है, तो आपको सही जवाब जो है बी के साथ लगाना होगा, B is the right answer बनाना होगा। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर आपकी स्क्रीन पे पूछा जा रहा है वह मुगल चित्रकार जिसने न केवल अकबरनामा जैसे प्रसिद्ध चित्र श्रृंखलाएं बनाई बल्कि लैला मजनू की प्रेम कहानियों पर भी अनेक चित्र बना दिए। अकबरनामा तो बनाया ही, लैला मजनू की प्रेम कहानियों भी बहुत सारे चित्रण बना दिए। नाम है बसावन का, अबुल हसन का, दसवंत का या फिर मनोहर का। सही जवाब क्या होगा? लैला मजनू की प्रेम कहानियों को किसने दर्शाया? तो सही जवाब बसावन के साथ जाएगा। First is the right answer होगा। ए के साथ सही जवाब लगाओ मित्रों। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बारह नंबर आपकी स्क्रीन पे है। प्रश्न संख्या बारह क्या कह रहा है? किस यूरोपीय चित्रकार ने युद्ध युद्ध को अपने चित्रों का विषय बनाया? नाम दिया गया फ्रेंच मार्क है, फ्रांसिस गोया है, डेविड है या फिर रेम्ब्रा है। युद्ध को अपने चित्रों का विषय किसने बनाया? चार नाम दिए गए। सही जवाब फ्रांसिस गोया के साथ लगाना। C is the right answer बनाना मित्रों। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। थर्टीन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। तेरह नंबर क्वेश्चन आपसे कुछ पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है?
भीमबेटका के पाषाण शैलाश्रय जो हैं ये उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन ईस्वी के हैं, ये किसके द्वारा खोजे गए हैं? नाम दिया गया अलेक्जेंडर ने खोजा, जे राम जैक्सवान ने खोजा, वी एस वाकाड़कर ने खोजा या फिर वी एन मिश्र ने खोजा। भीमबेटका की बात होती है और भीमबेटका का जो डाटा है आप जानते हैं कि वी एस वाकाड़कर साहब हैं, प्रोफेसर साहब हैं, यही खोजते हैं। तो सही जवाब जो है सी के साथ लगाओ, C is the right answer पाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चौदह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, आपसे पूछ रहा है मित्रों कि बेंजेटाइन कला किसके आश्रय में विकसित हुई? शासकों के आश्रय में, पूंजीपतियों के आश्रय में, धार्मिक स्थलों के आश्रय में या फिर इनमें से कोई नहीं। बेंजोटाइन कला की बात होती है तो आप जानते हैं बेंजोटाइन कला जो है वो धार्मिक स्थलों के जो है आश्रय में विकसित हुई है। सही जवाब जो है बी के साथ बनेगा, B is the right answer होगा। फिर हम लोग बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा, पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से पहाड़ी चित्रकला, पहाड़ी चित्रकला से संबंधित है मालवा, बीकानेर, कांगड़ा, आगरा। आपको बताना है पहाड़ी चित्रकला से संबंध किसका है। सही जवाब कांगड़ा वाले बेल्ट का होता है, तो कांगड़ा के साथ आंसर्स लगाओ, B is the right answers लगाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन सोलह नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। सोलह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक अच्छे वास चित्रकार थे, एक अच्छे वास चित्रकार सुखबिंदर सिंह संगल हैं, मोहम्मद हनीफ हैं, एस जी श्रीखंडे हैं या फिर मदन लाल नागर हैं। एक अच्छे और वास चित्रकार की बात हो रही है तो सही जवाब वास चित्रकार में सुखबीर सिंह संगल का नाम आएगा। First is the right answers लगाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन सेवनटीन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा मित्रों, पूछा जा रहा है विलाप करता यौवन, विलाप करता यौवन किसका चित्र है? ओट्टो डिक्स का है, गोया का है, सर जॉर्ज जैक जो है क्लैसन्स का है या फिर पिकासो का है। विलाप करता हुआ यौवन की अगर बात होती है, बहुत अच्छी रचना है जॉर्ज क्लैसन की, तो जॉर्ज क्लैसन के साथ आंसर्स लगाओ, B is the right answers बनाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन अठारह नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, पूछा जा रहा है ग्रुप अठारह सौ नब्बे, ग्रुप अठारह सौ नब्बे नामक संगठन किसने बनाया? नाम दिया गया पी शिवबालन ने बनाया, के जी सुब्रमण्यम ने बनाया, जे स्वामीनाथन ने बनाया या फिर ए रामचंद्रन ने बनाया। ग्रुप अठारह सौ नब्बे की बात होती है, ग्रुप अठारह सौ नब्बे जो है जे स्वामीनाथन, जगदीश स्वामीनाथन ने बनाया है, तो सही जवाब जो है बी के साथ बना लो। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। उन्नीस नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे ये रहा, आपसे कुछ पूछ रहा है, पढ़िए और जवाब दीजिए। पूछा जा रहा है मित्रों कि अकाल, अकाल को विषय के रूप में उकेरने वाले प्रमुख चित्रकारों की पहचान करो। अकाल को विषय के रूप में ले लिए और सभी लोगों ने उस पर चित्रकारी कर दी। नाम दिया गया रवि वर्मा, अमृता सरगल, यामिनी रंजन राय, गगनेन्द्रनाथ टैगोर। नाम दिया गया जैनुअल आब्दीन, चित्त प्रसाद, राम किंकर वैश्य, सोमनाथ होर। नाम दिया गया सूजा हुसैन गोडे और बाकरे। और नाम दिया गया प्रदोष दास गुप्ता का, वी सी सान्याल का और सतीश चंद्र गुजराल का। आपको बताना है अकाल को विषय के रूप में लेकर के उस पर सभी ने चित्रकारी की हो, ये दृश्य पूछा जा रहा है आपसे। आप जानते हैं मित्रों कि एक चित्रकार थे चित्रप्रसाद, दूसरे चित्रकार थे जैनुल आब्दीन, तीसरे चित्रकार थे रामकिंकर बैद, चौथे चित्रकार थे सोमनाथ होर। तो इन लोगों ने अकाल पे अपनी श्रृंखलाएं तैयार की हैं, चित्र बनाए हैं। तो सही जवाब जो है बी के साथ लगा लो, B is the right answer बना लो। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बीस नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा।
प्रश्न संख्या 20 क्या कह रहा है? कह रहा है मित्रों the dying Gaul, the dying Gaul मूर्ति शिल्प का संबंध किस युग से है? नाम दिया गया मेसोपोटामिया से है, बरोक से है, हेलेनिस्टिक से है या फिर पुनर्जागरण काल से है। The drawing gall की बात होती है, the drawing gall जो मूर्ति शिल्पी है हेलेनिस्टिक काल से है, तो सही जवाब हेलेनिस्टिक मूर्ति युग लगाओ या हेलेनिस्टिक युग लगाओ, सही जवाब जो है बी के साथ बनाओ, B is the right answer पाओगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। प्रश्न संख्या 21 आपकी स्क्रीन पे पूछा जा रहा है मित्रों कि खजुराहो के मंदिर किस राजवंश में बनाए गए? नाम दिया गया चंदेल राजवंश, नाम दिया गया कलचुरी राजवंश, नाम दिया गया नरसिंहदेव राजवंश और नाम दिया गया शुंग राजवंश। आपको बताना है खजुराहो के मंदिर। खजुराहो के मंदिर की अगर बात होती है चंदेल राजवंश सही जवाब बनते हैं। First is the right answer लगाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। बाईस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया किसने कहा कि कला एक सहज ज्ञान है? कला एक सहज ज्ञान है, लियोनार्डो दा विंसी ने कह दिया, आदि शंकराचार्य ने कहा, बेनेडेक्टो क्रोचे ने कहा या फिर स्वामी राम तीर्थ ने कहा कि कला एक सहज ज्ञान है। कला एक सहज ज्ञान है, ऐसा जो ज्ञान देने का काम है वो क्रोचे महोदय का है। तो बेनेडेट्टो क्रोचे को सही जवाब लगाना, C is the right answer बनाना। फिर बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 23 नंबर आपकी स्क्रीन पे है। 23 नंबर क्वेश्चन कह रहा है अभिनव गुप्त के अनुसार नौवां रस कौन सा है? नौवां रस वीर रस होगा, अद्भुत रस होगा, हास्य रस होगा या फिर शांत रस होगा। अभिनव गुप्त ने जो नौवां रस बताया वो शांत बताया, तो सही जवाब डी के साथ लगा लो। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 24 नंबर है, आपसे पूछ रहा है लखुनिया की गुफा चित्र किससे संबंधित है? नाम दिया गया मिर्जापुर से है, भोपाल से हैं, मानिकपुर से हैं या फिर होशंगाबाद से हैं। लिखुनिया के गुफा चित्र पूछे जा रहा है मित्रों। लिखुनिया का जो गुफा चित्र है वो मिर्जापुर से पूछा जाता है, तो सही जवाब मिर्जापुर लगा लो। First is the right answer बना लो। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 25 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे पूछा जा रहा है सती, सती नामक चित्र किसका है? राजा रवि वर्मा का है, नंदलाल बोस का है, अवनींद्रनाथ टैगोर का है या फिर शैलेंद्र नाथ डे का है। सती रचना आप जानते हैं कि मास्टर मोशाय ने बहुत अच्छी बनाई है, तो सही जवाब नंदलाल बोस बना लो, B is the right answer लगा लो। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 26 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 26 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कोणार्क का काला पैगोडा, कोणार्क का काला पैगोडा यानी ब्लैक पैगोडा जिसे सूर्य मंदिर कहा जाता है, इसका निर्माण किसने करवाया था? नाम दिया गया राजा नरसिंह देव प्रथम ने करवाया, नरसिंह वर्मन प्रथम ने करवाया, विद्याधर ने करवाया या फिर राजा राजवर्मन ने करवाया। कोणार्क का काला पैगोडा बात होती है, कोणार्क का काला पैगोडा राजा नरसिंह देव प्रथम ने करवाया। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ, is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 27 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा जा रहा है मित्रों बीबीएस द्वारा रिकार्डो पोलार के निर्देशन में बनी दस्तावेजित फिल्म Partition, partition the day India burned, ये चित्रकार की अहम भूमिका किसकी रही? सूजा की, सतीश चंद्र गुजराल की, रजा की या फिर गौतोंडे की? आपको बताना है partition the day India burned, the day India burned जो फिल्म है इसमें बढ़िया काम किसने किया? तो बीबीसी द्वारा रिकॉर्डेड है, याद रखना है सतीश गुजराल की। तो सही जवाब सतीश गुजराल का पार्टीशन रहेगा। C is the right answer बनाना मित्रों। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। 28 नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे ये रहा। चट्टानों को काट करके रथ, रथ कहलाने वाले मंदिरों का निर्माण पल्लव काल में हुआ, चालुक्य काल में हुआ, राष्ट्रकूट काल में हुआ या फिर चोल काल में हुआ? आपको बताना है रथ कहलाने वाले मंदिर, रथ कहलाने वाले मंदिर जो बनते हैं पल्लव काल में बनते हैं। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ, A is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 29 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, पूछा जा रहा है, पढ़िए और जवाब दीजिए। कह रहा है कांची में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण जो 700 ईस्वी में हुआ किसने करवाया? नरसिंह वर्मन द्वितीय ने, महेंद्र वर्मन प्रथम ने, कृष्ण प्रथम ने या फिर हर्षवर्धन ने? कैलाशनाथ मंदिर की बात होती है कांची वाले, कांची वाले कैलाशनाथ मंदिर की बात हो मित्रों, नरसिंह वर्मन द्वितीय आंसर्स लगाओ, first is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 30 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है पिकासो की कौन सा चित्र घनवाद का प्रथम चित्र माना जाता है? घनवाद का प्रथम चित्र जीवन का आनंद है, नाम दिया गया स्नंगमंकाएं हैं, लेस डमाइलेस आ एडविनोंग है या फिर व्यक्ति गिटार के साथ है। आपको बताना है घनवाद का पहला चित्र पाब्लो पिकासो का है और पहला चित्र कौन सा है? तो याद रखना लेस डिमाइलेस डी एविन नॉग है। सही जवाब जो है सी के साथ बनेगा, C is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन 31 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 31 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है मित्रों किस गुफा में जैन धर्म, जैन धर्म से संबंधित चित्रण का कार्य किया गया? नाम दिया गया बादामी में, सित्तनवासल में, अजंता में या फिर बाघ में। जैन धर्म से संबंधित चित्रण कहाँ दिखाई देता है? आप जानते हैं जैन सिद्धों का निवास स्थान सित्तनवासल है, तो सही जवाब सी के साथ लगा लो, C is the right answer बना लो। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। 32 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आपसे पूछा जा रहा है समकालीन मूर्ति शिल्प angel of the north, angel of the north के निर्माणकर्ता हैं एंटिनो गोरमली हैं, काल्डर हैं, रोडिन है या फिर मातिस हैं। सही जवाब क्या होगा? Angel of the north, angel of the north की अगर बात होती है सही जवाब एंटिनो गोरमिली है, सही जवाब फर्स्ट के साथ जा रहा है, A is the right answer बन रहा है। अगला क्वेश्चन 33 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 33 नंबर क्वेश्चन भेजो। चित्र प्रसाद और उसकी चित्रकला, चित्र प्रसाद और उनकी चित्रकला पुस्तक के लेखक कौन है? नाम दिया गया प्रयाग शुक्ल हैं, अशोक भौमिक हैं, विनोद भारद्वाज हैं या फिर अवधेश मिश्रा हैं। चित्र प्रसाद और उनकी चित्रकला, चित्र प्रसाद और उनकी चित्रकला पुस्तक किसकी है? अशोक भौमिक की है। सही जवाब अशोक भौमिक लगाओ, C is the right answer पाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 34 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 34 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है अलेक्जेंडर गोटिलिव, गोटिलिव वामगार्ड को किस क्षेत्र में योगदान देने के लिए जाना जाता है? नाम दिया गया चित्रकला के लिए, सौंदर्य शास्त्र के लिए, फ्रेंच काव्य के लिए या फिर इनमें से कोई नहीं। अलेक्जेंडर गोटिलिव वामगार्ड को मूल रूप से किस क्षेत्र में उपलब्धि के लिए जाना जाता है? तो ये सौंदर्य शास्त्र के लिए जाने जाते हैं। सही जवाब सौंदर्य शास्त्री लगा लो, B is the right answer बना लो। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 35 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 35 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? पूछ रहा है मित्रों कि मूविंग फोकस के लेखक कौन है? मूविंग फोकस बताना है के जी सुब्रमण्यम की रचना, विनोद बिहारी मुखर्जी की रचना, ए अब्राहम की रचना या फिर दिनकर कौशिक की रचना। मूविंग फोकस की बात होती है, मूविंग फोकस के जी सुब्रमण्यम, सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ, is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है प्रयोग की दृष्टि से जल रंग कितने प्रकार के होते हैं? नाम दिया गया चार प्रकार, दो प्रकार, तीन प्रकार, छह प्रकार। प्रयोग की दृष्टि से जल रंग कितने टाइप के हैं? तो सही जवाब बनेगा two types, C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन थर्टी सेवन नंबर आपकी स्क्रीन पे आपसे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन अवनींद्रनाथ टैगोर के शिष्य नहीं है? नाम दिया गया नंदलाल बोस, असित कुमार हालदार, डीपी राय चौधरी, प्रदोष दास गुप्ता। अवनी बाबू का चेला नहीं है, आपको सही जवाब देना है। प्रदोष दास गुप्ता के साथ लगा लो, बाकी तीनों नाम तो आप बहुत अच्छे से याद होगा कि बहुत पक्के चेले हैं अवनी बाबू के सब। अगला क्वेश्चन 38 नंबर आपकी स्क्रीन पे। 38 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है विश्व कल्याण के चिंतक त्रिभंगी युक्त पद्मपाणि बोधिसत्व का विशाल चित्र अजंता की किस गुफा संख्या से है? नाम दिया गया गुफा संख्या सत्रह, गुफा संख्या एक, गुफा संख्या सोलह, गुफा संख्या दो। आपको बताना है पद्मपाणि बोधिसत्व का विशाल चित्र जो है वो कहाँ से प्राप्त होता है? गुफा संख्या एक से प्राप्त होता है। सही जवाब सी के साथ लगाओ मित्रों। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन थर्टी नाइन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारतीय भित्ति चित्र परंपरा संवाहक केंद्र है वनस्थली विद्यापीठ, इलाहाबाद विश्वविद्यालय, कला भवन शांति निकेतन या फिर बड़ोदरा विश्वविद्यालय। आपको बताना है भारतीय भित्ति चित्रण परंपरा का संवाहक केंद्र कौन है? तो संवाहक केंद्रों के रूप में वनस्थली विद्यापीठ जानी जाती है। सही जवाब ए के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन चालीस नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। प्रश्न संख्या चालीस क्या कह रहा है? विश्व कार्टून दिवस मनाया जाता है। विश्व कार्टून दिवस दस जून को मनाया जाएगा, बाईस अगस्त को मनाया जाएगा, पंद्रह अप्रैल को या फिर पांच मई को मनाया जाता है। विश्व कार्टून दिवस की बात होती है तो पांच मई आंसर्स बनता है। सही जवाब डी के साथ लगाओ, D is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन फोर्टी वन नंबर आपकी स्क्रीन पे है। पूछा जा रहा है Venus of Willendorf, Venus of Willendorf प्रतिमा कहाँ से पाई गई? नाम दिया गया भारत से पाई गई, जापान से पाई गई है, ऑस्ट्रिया से पाई गई या फिर अफगानिस्तान से पाई गई। वीनस ऑफ विलेंडॉर्फ की बात होती है, वीनस ऑफ विलेंडॉर्फ जो है वो ऑस्ट्रिया से है। सही जवाब बी के साथ लगाओ, B is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 42 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। बयालीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है मित्रों कि एक्रेलिक रंगों से, क्या एक्रेलिक रंगों से बने चित्रों पर लगने की आवश्यकता होती है या फिर लगाने की आवश्यकता होती है? क्या वर्निश लगाया जाता है, फेविकोल लगाया जाता है, गोंद लगाया जाता है या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं लगाया जाता है। एक्रेलिक रंगों की अगर बात होती है मित्रों तो इसमें से कोई प्रयोग नहीं किया जाता, तो सही जवाब डी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन 43 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 43 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, तैलीय चित्रण को प्रयुक्त करने वाला प्रथम चित्रकार कौन था? नाम दिया गया जान वान आइक थे, बिट्टोसेल्ली थे, लियोनार्डो थे या फिर माइकल एंजेलो थे। तैलीय चित्रण की बात होती है, तैलीय चित्रों को बढ़िया से प्रयुक्त करने का काम जान वान आइक का रहा, तो सही जवाब जान वान आइक लगा लो। First is the right answer बना लो। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चौवालीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे पूछा जा रहा है मित्रों कि मरणासन राजकुमारी नामक चित्र अजंता की किस गुफा में है? नाम दिया गया है नौवीं गुफा, सोलहवीं गुफा, ग्यारहवीं गुफा, सत्रहवीं गुफा। मरणासन राजकुमारी की अगर बात होती है तो आप जानते हैं सोलह नंबर गुफा में चित्रित हैं। सही जवाब इसी के साथ बनेगा, C is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन 45 नंबर आपके स्क्रीन पे रहा। 45 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है मित्रों कि पहाड़ी चित्रकला का निर्माण क्षेत्र है। निर्माण क्षेत्र क्या राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, जम्मू कश्मीर है या फिर हिमाचल प्रदेश है? पहाड़ी चित्रकला की बात होती है मित्रों तो सही जवाब हिमाचल प्रदेश बनता है। D is the right answer होता है। अगला क्वेश्चन 46 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। छियालीस नंबर कह रहा है 600 से 350 ईसा पूर्व के बीच निर्मित श्याम और श्वेत चित्र बर्तन के किस कला से संबंधित हैं? नाम दिया गया रोमन कला, ग्रीक कला, मिसिसिपी कला या फिर मेसोपोटामिया की कला। 600 से 350 ईसा पूर्व के बीच निर्मित श्याम एवं श्वेत चित्र बर्तन की किस कला से संबंधित हैं? तो श्याम एवं श्वेत चित्र जो है मूल रूप से ग्रीक कला के बढ़िया उदाहरण हैं, तो सही जवाब ग्रीक कला लगाओ। C is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 47 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 47 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कौन सा प्रसिद्ध ऐतिहासिक मूर्ति माइकल एंजेलो द्वारा निर्मित है? नाम दिया गया जॉन बैप्टिस्ट को बनाया है, हरक्यूलस को बनाया है, पियटा को बनाया या फिर लाउकॉस को जो है माइकल एंजेलो ने बनाया। माइकल एंजेलो की एक रचना बहुत फेमस है, आप जानते हैं, नाम दिया गया पियटा, तो सही जवाब पियटा के साथ लगाओ। C is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 48 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 48 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है frieze of life, frieze of life यानी जीवन चित्रावली के चित्रकार का नाम बताओ। लुइबिक के खर्नर हैं, एलिक खैलक हैं, एडवर्ड मुंक हैं या फिर वैसेली काउंडिस्की हैं। आपको बताना है फ्रिज ऑफ लाइफ किसकी है। Frieze of life Edward Munch की रचना है, तो सही जवाब वी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन 49 नंबर आपके स्क्रीन पे ये रहा। 49 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? मारवाड़ से प्राप्त आरंभिक चित्र पाली की रागमाला बनी थी। पाली की रागमाला 1605 में बनी, 1625 में बनी, 1625 में, 1623 में बनी या फिर 1617 में बनी। आपको बताना है मारवाड़ से प्राप्त है आरंभिक चित्र।
जो पाली की रागमाला है, पाली की रागमाला कब बनाई जाती है? 1623 के आसपास बनाई जाती है। तो सही जवाब जो है सी के साथ लगाना, C is the right answers बनाना। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 50 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 50 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है इसमें प्रथम छपाई मशीन लगाने का श्रेय किसे जाता है? पहला छपाई मशीन इटली लगाती है, इंडोनेशिया लगाती है, मैक्सिको लगाती है या फिर कोलेन लगाती है। पहली छपाई मशीन की अगर बात होती है तो सही जवाब मैक्सिको लगाना, B is the right answer बनाना, सही जवाब बी के साथ है। अगला क्वेश्चन इक्यावन नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 51 नंबर क्वेश्चन कह रहा है महाभारत का फारसी संस्करण का नाम क्या है? आलमगीर नामा है, रज्मनामा है, बादशाह नामा है या फिर शाहनामा है। महाभारत का फारसी संस्करण आपसे पूछा जा रहा है। महाभारत का जो फारसी संस्करण होगा मित्रों वो रज्मनामा होगा। तो सही जवाब रज्मनामा यानी सी के साथ लगाओ, C is the right answer बनाओ। अगला क्वेश्चन बावन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 52 नंबर क्वेश्चन कह रहा है ऐसी प्रक्रिया जिसमें धरातल को उभार करके या फिर बदल के आकार को जो है दबा करके आकार को बना दिया जाता है, क्या कहलाती है? इम्पेस्टो कहलाती है, इम्बॉक्सिंग कहलाती है, इंटेग्लियो कहलाती है या फिर गैसो कहलाती है। धरातल को उभार दो या फिर दबा करके आकार दे दो, ऐसी प्रक्रिया क्या कहलाती है? ऐसी प्रक्रिया इम्बॉसिंग कहलाती है, इम्बॉसिंग। तो सही जवाब सी के साथ लगाओ, C is the right answer बनाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 53 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। पूछा जा रहा है मेहंदी, मेहंदी और मंडना, मेहंदी और मंडना लोक कला कहाँ की है? बिहार की है, आंध्र प्रदेश की है, राजस्थान की है या फिर महाराष्ट्र की है? तो मेहंदी और मंडना ये दोनों की दोनों जो कलाएं हैं ये राजस्थान की हैं। सही जवाब बी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन 54 नंबर पे आओ। पूछा जा रहा है शिल्पी चक्र समूह के संस्थापक थे, नाम दिया गया Satish Gujral, K K Hebbar, N S Bendre, V C Sanyal. आपको बताना है शिल्पी चक्र समूह, शिल्पी चक्र समूह की अगर बात होती है मित्रों तो सही जवाब जो बनता है वो एन एस बेंद्रे के साथ बनता है, Narayan Shridhar Bendre, B is the right answer. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन पचपन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया राजस्थानी चित्र का मूल स्रोत है, नाम दिया गया पाल शैली, अपभ्रंश शैली, अजंता शैली या फिर बंगाल शैली। राजस्थानी चित्र शैली का जो प्रमुख स्रोत माना जाता है वो माना जाता है अपभ्रंश शैली। तो सही जवाब अपभ्रंश शैली के साथ लगाओ, C is the right answer बनाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 56 नंबर आपके स्क्रीन पे रहा। पूछा जाता है किस कलाकार द्वारा death of Krishna, death of Krishna नामक चित्र बनाया गया। नाम दिया गया अकबर पदमसी ने उन्नीस सौ तिरानवे में बनाया, रमेश्वर ब्रूटा ने बनाया, मंजीत बाबा की रचना है, फिर सतीश गुजराल ने डेथ ऑफ कृष्ण बनाया है। डेथ ऑफ कृष्ण की अगर बात होती है, ऐसी जो रचना बनाई जाती है मंजीत बाबा की है। सही जवाब सी के साथ लगाओ, C is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 57 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 57 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है गांधी का प्रसिद्ध लिनोकट चित्र दांडी मार्च, दांडी मार्च किसने तैयार किया था? नाम दिया गया सिद्ध कुमार हालदार ने तैयार किया, ईवी हैवले ने तैयार किया, नंदलाल बोस ने तैयार किया या फिर शारदा चरण वकील ने तैयार किया। सही जवाब क्या होगा मित्रों? सही जवाब मास्टर मोसाई के साथ जाएगा। दांडी का दांडी मार्च उन्नीस सौ तीस की रचना है, नंदलाल बोस ने बनाई। सही जवाब सी के साथ। अगला क्वेश्चन 58 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। पूछा जा रहा है मोहिनी झूले पर, मोहिनी झूले पे अठारह सौ छियानवे की ओलियोग्राफ रचना है, ऐसा चित्र किसने बनाया? नाम दिया गया विमान सुंदरम ने बनाया, मकबूल फिदा हुसैन ने बनाया, नाम दिया गया आपको अनीश कपूर ने बनाया, नाम दिया गया रवि वर्मा ने बनाया। मोहिनी झूले पर है ऐसा दृश्य किसके द्वारा बनाया जाता है? तो राजा रवि वर्मा की रचना है। सही जवाब डी के साथ देना होता है। D is the right answer लगाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन फिफ्टी नाइन नंबर आपकी स्क्रीन पर रहा। पूछा गया निम्नलिखित में से किन्हें कला के क्षेत्र में पद्म विभूषण से सम्मानित किया जा चुका है? नाम दिया गया एसपी बाला सुब्रमण्यम और सुदर्शन साहू को, नाम दिया गया कृष्ण नैयर और शांता कुमारी चित्ता को, नाम दिया गया भूरीबाई और गुलाम रसूल खान को, नाम दिया गया के के रामचंद्रन और लाजवती को। पद्म विभूषण कहा जा रहा है, पद्म विभूषण, विभूषण मतलब दूसरा, पद्म भूषण माने तीसरा और जो है पद्मश्री माने चौथा महत्वपूर्ण पुरस्कार होता है। ठीक है, पहला तो आप जानते हैं कि भारत रत्न होता है, किसे मिला है? एसपी बाला सुब्रमण्यम और सुदर्शन साहू को मिला है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ, A is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन साठ नंबर आपकी स्क्रीन पे है। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है मित्रों कि असित कुमार हालधर ने किस विषय पे उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में भारतीय डाक टिकट जारी हुआ? कौन से विषय पे असित कुमार हलधर के क्षेत्र पे डाक टिकट जारी हो गया? घायल बतख के साथ सिद्धार्थ को, ध्रुव को, लक्ष्मी को या फिर नौवधु को? आपको बताना भारतीय डाक टिकट, तो घायल बतख के साथ सिद्धार्थ हैं, वही जो है डाक टिकट पे। तो सही बात फर्स्ट के साथ A is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन 61 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। आपसे पूछा जा रहा है भारत, भारत का कौन सा पुरातात्विक स्थल मुर्दों का टीला कहलाता है, उसके लिए विख्यात है? मुर्दों का टीला धौलावीरा है, तरखान वाला है, कालीबंगा है या फिर मोहनजोदाड़ो है। चाहे मुर्दों का टीला पूछे, चाहे भूतों का निवास स्थान पूछे, चाहे लाशों का ढेर पूछे, सही जवाब मोहनजोदाड़ो ही लगाना। सही जवाब Mohenjodaro, D is the right answer बनाना। अगला क्वेश्चन 62 नंबर आपके स्क्रीन पे ये रहा। 62 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है मित्रों कि भीमबेटका गुफाएं किस रेलवे स्टेशन के समीप हैं? भोपाल, करछा, देवास और अबेदुल्लागंज। आपको बताना भीमबेटका किस रेलवे स्टेशन के पास है, तो अबेदुल्लागंज लगाओ, D is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 63 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 63 नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है छापा कला की किस तकनीकी में सिल्क कपड़े का प्रयोग होता है? वुड प्रिंटिंग में, सेरीग्राफी में, लिथियोग्राफी में या फिर इनमें से कोई नहीं। छापा कला की किस तकनीकी में सिल्क कपड़े का प्रयोग होता है? सिल्क कपड़े की अगर बात होती है तो सही जवाब वुड पेंटिंग बनता है। वुड पेंटिंग यानी first is the right answer, A is the right answer. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 64 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 64 नंबर क्वेश्चन कह रहा है अनुपम सूद किस रूप में प्रसिद्ध हैं? नाम दिया गया छापा चित्रकार, छायाकार, मूर्तिकार या फिर इनमें से कोई नहीं। अनुपम सूद की अगर बात होती है तो सही जवाब बनता है छापा चित्रकार। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ, A is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 65 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 65 नंबर क्वेश्चन कहेगा हड़प्पा कालीन स्थलों से प्राप्त अधिकतर मोहरें किस सामग्री में बनी है? नाम दिया गया काष्ठ में है, कांच में है, सलखड़ी में है या फिर तांबा में है। हड़प्पा कालीन स्थलों से प्राप्त मोहरें जो है कौन सी सामग्री? सही जवाब सेलखड़ी लगाओ, B is the right answer बनाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। छियासठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा। पूछा जा रहा है 1605 ईस्वी में मेवाड़ के क्षेत्र में चांडो, चांडो में रागमाला श्रृंखला के चित्रों को किस चित्रकार ने चित्रित किया? तो रागमाला श्रृंखला निजामुद्दीन ने बनाया, निसारदीन ने बनाया, मनोहर लाल ने बनाया, फिर कुमार ने बनाया। रागमाला की बात होती है मित्रों तो रागमाला के लिए निसारदीन का नाम लगाओ। C is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 67 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 67 नंबर क्वेश्चन कह रहा है अजंता में मारविजय चित्र किस सॉरी मारविजय चित्र में बुद्ध को किस हस्त मुद्रा में दर्शाया गया? विषय मुद्रा में, क्षेपण मुद्रा में, भूमि स्पर्श मुद्रा में या फिर बुद्ध श्रवण मुद्रा में है? आपको बताना है मारविजय चित्र में बुद्ध को कैसे है, तो भूमि स्पर्श मुद्रा में। सही जवाब अभी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन 68 नंबर आपकी स्क्रीन पे है। 68 नंबर क्वेश्चन आपसे कुछ पूछ रहा है, पूछ रहा है किसने द ट्रांसफिगरेशन, ट्रांसफिगरेशन क्या, द ट्रांसफिगरेशन और स्कूल ऑफ एथेंस नामक चित्र बनाया। नाम है लियोनार्डो दा विंची का, राफेल सेंजियो दा उर्बिनियो का नाम दिया गया है, सांद्रियो वेस्टेली का और माइकल एंजेलो का भी। आपको बताना है द स्कूल ऑफ एथेंस हो या फिर द ट्रांसफिगरेशन हो। द ट्रांसफिगरेशन बहुत अच्छी रचना है उर्बिनियो का, तो राइफल सेंजियो द उर्बिनियो सही जवाब है। B is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन 69 नंबर आपकी स्क्रीन पे है। 69 नंबर क्वेश्चन कह रहा है बाघ की दूसरी गुफा नहीं तीसरी गुफा का नाम बताना है। हाथी खाना, रंग महल, पंच पांडु और इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है बाघ की तीसरी गुफा का नाम। तीसरी गुफा का नाम आप जानते हैं क्या है, हाथी खाना है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन सत्तर नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है आदिल शाह के राज्यकाल में निर्मित पोथी जिसे नजूम उल उलूम वर्तमान में किस संग्रहालय में नुजूम उल उलूम है? विक्टोरिया एंड अल्बर्ट संग्रहालय लंदन में है नुजूम उल उलूम, इंडियन म्यूजियम कोलकाता में है, चेस्टर बेटी संग्रहालय डबलिन में है या फिर सालार जंग संग्रहालय हैदराबाद में है। नुजूम उल उलूम की बात होती है, आप जानते हैं मित्रों कि नुजूम उल उलूम जो है चेस्टर बेटी संग्रहालय डबलिन में है, तो सही जवाब सी के साथ लगाओ। C is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन इकहत्तर नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार का विख्यात चित्र है रासलीला। रासलीला कागज पे वास चित्रण से टेम्परा में बनाया गया है, किसके संग्रहालय में है? इलाहाबाद संग्रहालय प्रयागराज में है, भारत कला भवन वाराणसी में है, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में है या फिर इनमें से कोई नहीं। रासलीला आपको बताना है, रासलीला की अगर बात होती है राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली लगाना है। C is the right answer बनाना है। अगला क्वेश्चन 72 नंबर आपकी स्क्रीन पे है। बहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है किसने काष्ठ के टुकड़े का प्रयोग अपनी कलाकृतियों में किया है? नाम दिया गया अवनींद्रनाथ टैगोर ने, रामकिंकर बैज ने, डीपी राय चौधरी ने या फिर सुधीर रंजन खास्तगीर ने। काष्ठ के टुकड़े का प्रयोग अपनी कलाकृति में तो आप जानते हैं अवनी बाबू किए हैं। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगा लो, A is the right answer बना लो। अगला क्वेश्चन 73 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 73 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, आपसे पूछ रहा है कि भारतीय कला एवं कलाकारों के प्रोत्साहन करने की दृष्टि से गगनेंद्र नाथ टैगोर ने उन्नीस सौ सात ईस्वी में ईबी हेबले के सहयोग से किस संस्था की स्थापना की? नाम दिया गया दिल्ली शिल्पी चक्र स्थापित किए ईबी हेबले के साथ, Indian society of oriental art स्थापित किए, या फिर नाम दिया गया all India arts and craft society स्थापित किए, या फिर विचित्रा क्लब स्थापित किए। ईबी हेबले और उसके साथ जो है अवनी बाबू मिलकर के उन्नीस सौ सात में, अच्छा अवनी बाबू गगनेंद्र नाथ टैगोर, अवनी बाबू के बड़े भैया हैं। गगनेंद्र नाथ टैगोर और ईवी हेवले मिलकर के जो है उन्नीस सौ सात में Indian society of oriental art स्थापित करते हैं। तो सही जवाब जो है बी के साथ लगाओ, B is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 74 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 74 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कंपनी शैली का मुख्य केंद्र था लखनऊ, जौनपुर, कोलकाता, पटना। आप जानते हैं कंपनी शैली मतलब पटना शैली, तो सही जवाब मुख्य केंद्र पटना होगा। D is the right answer होगा। अगला क्वेश्चन 75 नंबर आपकी स्क्रीन पे है, पूछा गया लोक कलात्मक रंगों की छटा राजस्थान के किस आर्ट स्कूल की परंपरा रही है? नाम दिया गया Mewar school, Nathdwara school, Bundi school, Jaipur school. आपको बताना है लोक कलात्मक रंगों की छटा राजस्थान के किस आर्ट स्कूल की परंपरा रही, तो उस स्कूल का नाम होता है मेवाड़। सही जवाब मेवाड़ के साथ लगाओ, first is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 76 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है बाघ की गुफाएं किस प्रदेश में है? नाम दिया गया महाराष्ट्र में है, कर्नाटक में है, मध्य प्रदेश में है या फिर छत्तीसगढ़ में है। बाघ की गुफाएं किस प्रदेश की हैं? बाघ की गुफाएं आप जानते हैं जो है मध्य प्रदेश की हैं, सोया हुआ प्रदेश मध्य प्रदेश। सही जवाब बी के साथ आंसर्स लगाओ। अगला क्वेश्चन 77 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया आपसे लोक जीवन से संबंधित लोक गाथाओं का चित्रण किस शैली में अधिकतर हुआ है? नाम दिया गया अपभ्रंश शैली, किशनगढ़ शैली, मारवाड़ शैली या फिर अलवर शैली। आप जानते हैं लोक जीवन से संबंधित लोक गाथाओं का जो चित्रण है मित्रों वो दिखाई देता है मारवाड़ जोधपुर वाले में। तो सही जवाब बी के साथ लगाओ, B is the right answer बनाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 78 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है कौन सा संग्रहालय अपने वस्त्रों के संग्रह जैसे वल्लभ संप्रदाय के पिछवई आदि के लिए प्रसिद्ध है? नाम दिया गया केल्को म्यूजियम अहमदाबाद, नाम दिया गया डॉक्टर भाऊ दाई लाड म्यूजियम मुंबई, नाम दिया गया सालार जंग म्यूजियम हैदराबाद और नाम दिया गया नेपियर म्यूजियम तिरुवनंतपुरम। आपको बताना है कौन सा संग्रहालय है जो वल्लभ संप्रदाय के पिछवई से बढ़िया है। सही जवाब क्या होगा? सही जवाब होगा Calico museum Ahmedabad. First is the right answer होगा। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। 79 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, लिथियोग्राफी हेतु कौन सा पत्थर प्रयुक्त होता है? नाम दिया गया चूना पत्थर, जिप्सम पत्थर, बलुआ पत्थर, संगमरमर पत्थर। आपको बताना लिथियोग्राफी के लिए। लिथोग्राफी की अगर बात होती है तो चूना पत्थर इसके लिए इंपॉर्टेंट है। सही जवाब फर्स्ट के साथ बनेगा, A is the right answer बनेगा। अगला क्वेश्चन अस्सी नंबर आपकी स्क्रीन पे है। अस्सी नंबर क्वेश्चन कह रहा है सीता वनवास किसका चित्र है? नाम दिया गया राजा रवि वर्मा का है, के वेंकटप्पा का है, नंदलाल बोस का है या फिर अमृता शेरगिल का है। सीता वनवास की अगर बात होती है तो राजा रवि वर्मा ने बनाया है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ, A is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 81 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा जा रहा मित्रों चंबा रंग महल के चित्र कहाँ सुरक्षित हैं? नाम दिया गया भारतीय संग्रहालय कोलकाता में है, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है, सवाई मानसिंह द्वितीय संग्रहालय जयपुर में है या फिर राजकीय संग्रहालय लखनऊ में है। आपको बताना है चंगा रंग महल, चंगा चंबा चंबा रंग महल का जो चित्र है वो कहाँ है?
वर्तमान में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र वाले में है, यानी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है, तो सही जवाब बी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन 82 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 82 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से एक छापाकार है, नाम दिया गया असित कुमार हालदार हैं, बसंत कुमार घोष हैं, नाम दिया गया ललित मोहन सेन है या फिर विश्वेश्वर सेन है। एक छापाकार है, एक छापाकार के रूप में कौन फेमस है? तो सही जवाब ललित मोहन सेन बनता है, C is the right answer बनता है। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 83 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 83 नंबर क्वेश्चन कह रहा है नवतांत्रिक कलाकार की पहचान करिए, नाम दिया गया बालकृष्ण पटेल हैं, दीपक बनर्जी हैं, क्षितिनाथ मजूमदार हैं या फिर डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल हैं। नवतांत्रिक कलाकार की अगर बात होती है मित्रों तो आप जानते हैं बालकृष्ण पटेल इसमें सबसे अग्रणी हैं, तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगा लो, बड़ोदरा वाले Balkrishna Patel, first is the right answer. अगला क्वेश्चन 84 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आप जानते हैं कि 125 क्वेश्चंस का सेट होता है प्रैक्टिस पेपर में, इस क्रम में हम लोग चौरासी नंबर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। आपसे पूछा जा रहा है कि बॉम्बे आर्ट सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? नाम दिया गया उन्नीस सौ चौवन में हुई, उन्नीस सौ दस में हुई, अठारह सौ अट्ठासी में हुई या फिर उन्नीस सौ चौवन में हुई। अठारह सौ चौवन भी दिया गया है बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के लिए। आपको सही जवाब बताना है। बॉम्बे आर्ट सोसाइटी की अगर बात हो अठारह सौ अट्ठासी आंसर्स लगाना, B is the right answers बनाना, सही जवाब जो है बी के साथ बनाओ, B is the right answers. अगला क्वेश्चन 85 नंबर आपकी स्क्रीन पे। 85 नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है मित्रों कि राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली के पहले अध्यक्ष थे, नाम दिया गया चार्ल्स कोरिया थे, ब्लाम फेल्डर थे, हरमन गोएत्से थे या फिर मुकुल चंद डे थे। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय की अगर बात होती है डॉक्टर हरमान गोएटस रहे हैं, तो सही जवाब जो है हरमन गोएटस के साथ लगाओ, C is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन एटी सिक्स नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। एटी सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? के जी सुब्रमण्यम का विख्यात mural king of the dark chamber किस शहर में बना हुआ है? नाम दिया गया लखनऊ में है, जयपुर में है, बेंगलुरु में है या फिर कोच्चि में है। के जी सुब्रमण्यम का विख्यात म्यूरल है <coughs> king of the dark chamber. King of the dark chamber की अगर बात होती है लखनऊ, सही जवाब लगाओ, first is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन एटी सेवन नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। एटी सेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है सैंड आर्टिस्ट के रूप में जाने जाते हैं, नाम दिया गया जे एम एस मणि है, दिलीप तामुली हैं, सुदर्शन पटनायक हैं या फिर ढोकराल एंड टागरा है। आपको बता रहा है सैंड आर्टिस्ट के रूप में कौन फेमस, तो सैंड आर्टिस्ट के रूप में सुदर्शन पटनायक फेमस हैं, आप जानते हैं। उन्नीस सौ सतहत्तर में जिनका जन्म होता है पुरी उड़ीसा में, तो सही जवाब जो है बी के साथ लगा लो, B is the right answer. अगला क्वेश्चन 88 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है दिल्ली के मंडी हाउस में स्थित त्रिवेणी कला संगम की स्थापना किसने की? नाम दिया गया रामकुमार ने की, के एस कुलकर्णी के, नारायण श्रीधर बेंद्रे ने किया या फिर सतीश गुजराल ने किया। त्रिवेणी कला संगम की अगर बात होती है मित्रों, के एस कुलकर्णी की रचना है, तो सही जवाब त्रिवेणी कला संगम के लिए के एस कुलकर्णी लगाओ, C is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 89 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
89 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, गुप्तकालीन मूर्तियों में गंगा और यमुना नदी के वाहन के रूप में क्रमशः क्यों जो है जीवधारियों को दर्शाया गया? गंगा और यमुना, गंगा के लिए मगरमच्छ, यमुना के लिए कूर्म, कपोत, मोर, शुंग, हंस या फिर इसमें से कोई नहीं। आपको बताना गुप्तकालीन मूर्तियों में गंगा और यमुना के वाहन के रूप में किसे दर्शाया गया? तो गंगा के लिए मगरमच्छ और जो यमुना के लिए कूर्म। तो सही बात फर्स्ट चार लगाओ, ए इज द राइट आंसर पाओ। अगला क्वेश्चन नब्बे नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, अकबरकालीन तूतीनामा, अकबरकालीन तूतीनामा में कितने चित्रों की संग्रह है? आपको बताया गया एक सौ तीस चित्र हैं, एक सौ सात चित्र हैं, एक सौ बीस चित्र हैं या फिर एक सौ तीन चित्र हैं। तूतीनामा की अगर बात होती है कितने चित्र, तो सही जवाब एक सौ तीन चित्र बनता है। D is the right answer होता है, सही जवाब डी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन 91 नंबर पे आ जाओ। 91 नंबर क्वेश्चन कह रहा है लाजवर्द, लाजवर्द लेपिस लाजुली का रंग क्या होता है? प्रखर लाल होता है, तीव्र नीला होता है, फ्लोरेंस हरा होता है या फिर मटमैला लाल होता है। लाजवर्द की अगर बात होती है, लाजवर्द मतलब तीव्र नीला, तो सही जवाब जो है बी के साथ लगाओ, B is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 92 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 92 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है निम्नलिखित में से एक प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट के रूप में पहचान रखते हैं। जो है प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट प्राण कुमार शर्मा है, वाल्टर ग्रोपिस हैं, मैटेरियन हार्स हैं या फिर डेविड ओगेल्वी हैं। आपको बताना है कार्टूनिस्ट के रूप में पहचान किसकी है। कार्टूनिस्ट के रूप में जो पहचान है प्राण कुमार शर्मा की है, तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ, A is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 93 नंबर आपके स्क्रीन पे ये रहा। 93 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है मित्रों कि लाल रंग किससे बनाया जाता है? नाम दिया गया हिंगुलस से बनाया जाता है, हरिताल से बनाया जाता है, लेपिस लाजुली से बनाया जाता है या फिर शीशे का मूल कार्बेट यानी सफ़ेद शीशा से बनाया जाता है। लाल रंग की बात होती है, आप जानते हैं मित्रों कि हिंगुल से बनाया जाता है लाल रंग, तो सही जवाब है सित्राबार या फिर हिंगुल। First is the right answer लगा लो। अगला क्वेश्चन 94 पे आ जाओ। 94 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि triumph of labour, triumph of labour कांस्य मूर्ति शिल्प किसने बनाई? डीपी राय चौधरी ने बनाई, रामकिंकर वैज ने बनाई, सांखो चौधरी ने बनाई या फिर हिम्मत शाह ने बनाई। ट्रम्प ऑफ लेबर मूर्ति आपसे पूछा जा रहा है। ट्रम्प ऑफ लेबर मूर्ति देवी प्रसाद राय चौधरी की रचना, तो सही जवाब डीपी राय चौधरी लगाओ, A is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 95 नंबर आपके स्क्रीन पे ये रहा। 95 नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत के राष्ट्रीय ध्वज को किसने डिजाइन किया था? नाम दिया गया गोपी कृष्ण ने किया, वाई एस एलोनी ने किया, पिंगली वेंकटैया ने किया या फिर जो है महात्मा गांधी ने किया। भारत के राष्ट्रीय ध्वज को किसने डिजाइन किया था? भारत के राष्ट्रीय ध्वज की अगर बात होती है तो सही जवाब पिंगली वेंकैया बनते हैं, B is the right answer होता है। अगला क्वेश्चन 96 नंबर आपके स्क्रीन पे रहा। 96 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है नए संसद भवन पे हाल ही में लगे अशोक स्तंभ की कांस्य मूर्तिकार कौन है? अशोक स्तंभ लक्ष्मण व्यास ने बनाया, लतिका कट्ट ने बनाया, राम सुतार ने बनाया या फिर पी राजीव नयन ने बनाया। आप जानते हैं कि संसद भवन में लगा है, जो नया संसद भवन बन रहा है उसमें अशोक स्तंभ लगा है, अशोक स्तंभ को लक्ष्मण व्यास ने बनाया है। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ, इज द राइट आंसर पाओ। अगला क्वेश्चन 97 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
पूछा जा रहा है झंडा गीत। झंडा गीत विजयी विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किसने की है? रविन्द्रनाथ टैगोर ने, बंकिम चंद्र चटर्जी ने, श्याम बिहारी गुप्ता पार्षद ने या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप जानते हैं विजयी विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा श्यामलाल पर जो है शर्मा पार्षद है या फिर श्यामलाल गुप्ता पार्षद है, वही सही जवाब है। C is the right answer लगा लो। अगला क्वेश्चन 98 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। पूछा जा रहा है राम किंकर बैज का माध्यम था, कुट्टी था, इस्पात था, संगमरमर था या फिर सीमेंट कंक्रीट था। राम किंकर बैज की अगर बात होती है, आप जानते हैं राम किंकर बैज सीमेंट और कंक्रीट में बनाते हैं। सही जवाब डी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन 99 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। पूछा गया चित्र शीर्षक the river, the river in iron oxide and acrylic चित्रित किया गया था। नाम दिया गया सुबोध गुप्ता ने, पाब्लो पिकासो ने, प्रबीर गुप्ता ने या फिर विमान सुंदरम ने। द आयरन ऑक्साइड की अगर बात होगी, आयरन ऑक्साइड प्रबीर गुप्ता की है, सही जवाब जो है बी के साथ बन जाएगा। B is the right answer लगा लो। अगला क्वेश्चन सौ नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। पूछा जा रहा है दशावतार मंदिर कहाँ स्थित है? नाम दिया गया नचना कुठार में है, रण में है, भूमिर में है या फिर देवगढ़ में है। दशावतार मंदिर की बात होती है, दशावतार मंदिर आप जानते हैं भूमिरा में है, तो सही जवाब जो है भूमिरा बनेगा। अरे देवगढ़ बनेगा यार, भूमिरा कहाँ बनेगा, देवगढ़ बनेगा। D is the right answer Dashavatar मंदिर। आगे बात करते हैं 101 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आपसे पूछ रहा है मित्रों कि निहाल चंद्र किस लघु चित्र शैली का प्रसिद्ध कलाकार था? नाम दिया गया जयपुर शैली का, मेवाड़ शैली का, किशनगढ़ शैली का या फिर बूंदी शैली का। निहाल चंद्र की जैसे बात आए तुरंत आप किशनगढ़ शैली लगाओ। B is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन एक सौ दो नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 102 नंबर क्वेश्चन, कालीघाट चित्रकला का केंद्र था, नाम दिया गया लखनऊ है, पटना है, मुर्शिदाबाद है या फिर कोलकाता है। कालीघाट चित्रकला का जो केंद्र माना जाता है मित्रों वो कालीघाट कोलकाता वाला है, तो सही जवाब डी के साथ लगाओ। D is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 103 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 103 नंबर क्वेश्चन कह रहा है ओलंपिया जो अठारह की है इसके चित्रकार कौन है? नाम दिया गया एडवर्ड मोने है, एडवर्ड मुंक है, पाल सेजान है या फिर एरेरे है। आपको बताना है ओलंपिया, ओलंपिया के चित्रकार कौन है? ओलंपिया के जो चित्रकार हैं एडवर्ड माने हैं, तो सही जवाब फर्स्ट साथ लगाना होगा। A is the right answer बनाना होगा। अगला क्वेश्चन 104 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 104 नंबर कह रहा है अकबर ने पंद्रह से बयासी ईस्वी के मध्य हमजानामा, हमजानामा को चित्रित करवाया कागज पे, कैनवास पे, कपड़े पे या फिर टाट पे। आप जानते हैं हमजानामा का जो चित्रांकन है अकबर के काल का है और कपड़े पे करवाया गया, तो सही जवाब बी के साथ बनेगा, B is the right answer होगा। अगला क्वेश्चन 105 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। पूछा गया निम्नलिखित में से एक जर्मन छापाकार है, नाम दिया गया अल्ब्रेख्त ड्यूरेरे हैं, तुसुल त्रोलोके हैं, पाब्लो पिकासो है या फिर रेम्ब्रा। पूछा गया जर्मन छापाकार कौन है? जर्मन छापाकार की अगर बात होती है अल्ब्रेख्त ड्यूरेरे हैं, तो सही जवाब अल्ब्रेख्त ड्यूरेरे बनाना होगा। First is the right answer बनाना होगा। अगला क्वेश्चन 106 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 106 नंबर क्वेश्चन कह रहा है गांधार स्कूल ऑफ आर्ट की मूर्तियां बनाई गई। गांधार स्कूल ऑफ आर्ट की जो मूर्तियां बनाई गई लाल बलुआ पत्थर से बनाई गई, ग्रेनाइट से बनाई गई, या ग्रे स्लेट पत्थर से बनाई गई या फिर मार्बल से बनाई गई। गांधार स्कूल ऑफ आर्ट की अगर बात होती है तो ऐसी मूर्तियां जो बनाई जाती हैं ग्रे सिल्ट पत्थर से बनाई जाती हैं। ग्रे सिल्ट पत्थर इज द राइट आंसर होगा, यानी C is the right answer से बनेगा, तो सही जवाब सी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन 107 नंबर पे आ जाओ। 107 नंबर क्वेश्चन चल रहा है। पूछा गया ध्या ध्यानवालोक ध्यानवालोक किसकी रचित रचना है? ध्यानवालोक की अगर बात होती है, भरत मुनि ने लिखा, अभिनव गुप्त ने लिखा, आनंद वर्धन ने लिखा या फिर इनमें से कोई नहीं। धन्यवाद लोक की अगर बात होती है मित्रों, बहुत अच्छी रचना है, आनंद वर्धन ने लिखी है, तो सही जवाब आनंद वर्धन के साथ लगा लो। C is the right answer follow. अगला क्वेश्चन 108 नंबर आपके स्क्रीन पे ये रहा। 108 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, पांडरेथन मंदिर कहाँ स्थित है? पांडरेथन मंदिर उड़ीसा में है, जम्मू कश्मीर में है, हिमाचल प्रदेश में या फिर महाराष्ट्र में? पांडरेथन मंदिर की अगर बात होगी तो सही जवाब क्या बनेगा? पांडरेथन मंदिर, वहाँ पे एक जो है सूर्य मंदिर भी है। सही जवाब जम्मू कश्मीर बनेगा। सही जवाब बी के साथ बनेगा। B is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन 109 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 109 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, चित्रकला में चतुर्थ आयाम सुझाया था। चतुर्थ आयाम लारिया नोवे ने सुझाया, एच जिमर ने सुझाया, पाल सेंजा ने सुझाया या फिर सिवेटे फुदुक्का ने जो है चतुर्थ आयाम चित्रकला में सुझाया। चतुर्थ आयाम जो सुझाया जाता है लारिवो नो ने सुझाया, तो सही जवाब फर्स्ट साथ लगाओ, A is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 110 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 110 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, यामिनी रंजन राय की तीन पुजारी ने, क्या तीन पुजारी ने जो कागज पे टेम्परा से बनाया गया कहाँ सुरक्षित है? बताया गया भारत कला भवन वाराणसी में है, इलाहाबाद संग्रहालय प्रयागराज में है, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में है या फिर कला भवन शांति निकेतन में है। यामिनी रंजन राय की रचना है तीन पुजारी ने। तीन पुजारियों की अगर बात होती है, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली है। सही जवाब जो है सी के साथ बनेगा, C is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन 111 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 111 नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति डाटा डाट में विकसित की गई थी। नाम दिया गया उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ अड़सठ में और फिर उन्नीस सौ छियासठ में। प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति की बात हो रही है, पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति आप जानते हैं अड़सठ में आती है, तो सही जवाब बी के साथ लगाओ, B is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 112 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 112 नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है Jahangir holding globe, Jahangir globe को उठाए हुए हैं को डाटा डाट फोलियो में चित्रित किया गया, अकबरनामा में, जहांगीरनामा में, बाबरनामा में या फिर तारीख खानदानी तैमूरिया में। आपको बताना है Jahangir holding globe, Jahangir holding globe Jahangirnama में है, तो सही जवाब आपको जहांगीरनामा देना होगा, B is the right answer सब बनाना होगा। अगला क्वेश्चन 113 नंबर है, आपसे पूछा जा रहा है मित्रों कि किस भारतीय लघु चित्र शैली को शांत संगीत, शांत संगीत कहा जाता है? मेवाड़ शैली को, कांगड़ा शैली को, कंपनी शैली को या फिर तंजोर शैली को? आपको बताना है शांत संगीत किसका उपनाम है। शांत संगीत की अगर बात होती है तो कांगड़ा शैली आंसर बनाना होता है, C is the right answer बनाना होता है। अगला क्वेश्चन चौवालीस सॉरी एक सौ चौवालीस, एक सौ चौदह नंबर है, आपसे पूछा जा रहा है मस्तानी। मस्तानी ये सत्रह सौ इकहत्तर की रचना है, किसका चित्र है? नाम दिया गया चेतु ने बनाया, मनकू ने बनाया, मैलाराम ने बनाया, फिर श्यामदास ने बनाया। मस्तानी की बात होती है तो मस्तानी आप जानते हैं बहुत अच्छी रचना है और प्रख्यात कलाकार हैं एक मौलाराम, तो उन्होंने बनाया। सही जवाब मौलाराम के साथ लगाओ, B is the right answer पाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 115 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 115 नंबर क्वेश्चन कह रहा है माई Pilgrimage to Ajanta and Bagh, my pilgrimage to Ajanta and Bagh की बात होती है तो ऐसी पुस्तक किसने लिख दी? नाम दिया गया अवनींद्रनाथ टैगोर ने लिखी, नाम दिया गया नंदलाल बोस ने लिखी, नाम दिया गया मुकुल चंद डे ने लिखी, नाम दिया गया असित कुमार हालदार ने लिखी। My pilgrimage to Ajanta and Bagh की अगर बात होती है, रचना अच्छी है, मुकुल चंद डे ने लिखी है, सही जवाब मुकुल चंद डे के साथ लगाओ, C is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 116 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 116 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? पूछा जा रहा है लैला, लैला कागज पे वास और टेम्परा में माध्यम में बनाया गया है, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में रखा है, इसके चित्रकार कौन है लैला के? लैला को मोहम्मद अब्दुल रहमान चगुतरई ने बनाया, नंदलाल बोस ने बनाया, अवनींद्रनाथ टैगोर ने बनाया या फिर मकबूल फिदा हुसैन ने बनाया। लैला आप जानते हैं बहुत अच्छी रचना है और अब्दुल रहमान चगुतरई की रचना है, तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना होगा, A is the right answer बनाना होगा। अगला क्वेश्चन 117 नंबर आपकी स्क्रीन पे, 117 नंबर क्वेश्चन कह रहा है किसके समय में चित्रों ने जो है यूरोपीय प्रभाव अधिक दिखाई देते हैं? नाम दिया गया हुमायूं के समय, अकबर के समय, शाहजहां के समय या फिर जहांगीर के समय। किसके समय चित्रों में यूरोपीय प्रभाव ज्यादा दिखाई देते हैं? तो यूरोपीय प्रभाव जो है जहांगीर के काल में ज्यादा दिखाई देते हैं। सही जवाब जहांगीर का काल देना होगा, C is the right answer बनाना होगा। अगला क्वेश्चन 118 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। 118 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है मित्रों कि राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित बंगाली महिला, बंगाली महिला कागज पे टेम्परा में बनाई गई है, किसका चित्र है? अवनींद्रनाथ टैगोर ने बना दिया, रामकिंकर वैज की रचना है, यामिनी रंजन राय की है, फिर सुधीर रंजन खास्तगीर की है। बंगाली महिला की अगर बात होती है, बहुत अच्छी रचना है, भारत की पिकासो यामिनी रंजन राय ने बनाया, तो सही जवाब जो है सी के साथ लगाओ, C is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन एक सौ उन्नीस नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। ब्लू पॉटरी यानी नीले मृदभांड के लिए फेमस है, नाम दिया गया लखनऊ है, दिल्ली है, जयपुर है या फिर खुर्जा है। आप जानते हैं नीलो मृदभांड, नीलो मृदभांड, नीलो मृदभांड, नीले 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 मृदभांड यानी नीले बर्तनों के लिए जयपुर फेमस है, तो सही जवाब वी के साथ लगाओ, V is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। अगला क्वेश्चन 120 नंबर है आपकी स्क्रीन पे है। पूछा जा रहा है आपसे निम्नलिखित में से एक बसोहली शैली की विशेषता नहीं है। बसोहली शैली की आपको विशेषता नहीं बतानी है। पूछा गया इसमें शुरू में तिब्बती चित्रकला के नाम से भी जाना जाता था, हाँ जाना जाता था, तो ये विशेषता है। उसमें कहा गया नहीं है, आपको नहीं वाला बताना है। कृपाल सिंह के समय बसोहली शैली अपने स्वर्ण युग में पहुंची थी, हाँ बिल्कुल पहुंची थी। आगे कहा गया रसमंजरी यहाँ के चित्रकारों का प्रिय विषय रहा है, रसमंजरी रसमंजरी रसमंजरी, हाँ रहा है। और बसोहली पे मुगल कला का प्रभाव था, नहीं था, यही सही जवाब होगा। प्रभाव था नहीं था बसोहली पे। सही जवाब जो है डी के साथ लगा लो, डी is the right answer. अगला क्वेश्चन एक सौ इक्कीस नंबर आपकी स्क्रीन पे है। आपसे पूछा जा रहा है कहां से प्राप्त चित्र मानव के विधिवत भित्ति चित्रण की ओर प्रयासरत थे। नाम दिया गया भीमबेटका, नाम दिया गया अजंता, नाम दिया गया जोगीमारा, नाम दिया गया सिगरिया। आपको बताना है मानव के विधिवत भित्ति चित्रण की ओर प्रयासरत थे, ऐसा दृश्य कहाँ से पाया गया? तो जोगीमारा से पाया गया। सरगुजा रियासत वाला Jogimara, B is the right answer बनेगा। अगला क्वेश्चन 122 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। पूछा जा रहा है सिंधु घाटी से प्राप्त अधिकतर मोहरें बनी है टेराकोटा से, कांसे से, ताम्र से या फिर सलखड़ी से। आप जानते हैं सिंधु काल में सबसे ज़्यादा जो डाटा दिखाई देता है वो ज़्यादातर मोहरें कैसी दिखाई देती हैं, तो सलखड़ी से बनी दिखाई देती हैं। सही जवाब जो है डी के साथ लगाओ, D is the right answer पाओ। अगला क्वेश्चन 123 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा।
123 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कलाकार जी आर संतोष का सही कालाक्रम का चयन कीजिए। नाम दिया गया उन्नीस सौ इकतीस से उन्नीस सौ छियानवे, नाम दिया गया उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ उन्यासी, नाम दिया गया उन्नीस सौ उनतालीस से उन्नीस सौ छियानवे, नाम दिया गया उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ सत्तानवे। जी आर संतोष का सही कालक्रम बताओ, आपको बताना है जी आर संतोष का सही कालक्रम। सही जवाब उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ सत्तानवे होगा। D is the right answer होगा। सही जवाब डी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन 124 नंबर पे आ जाओ। 124 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है रामायण, रामायण का युद्धकांड, युद्धकांड शीर्षक चित्र निम्नलिखित में से किस राजस्थानी शैली का बनाया गया है? नाम दिया गया बूंदी शैली का, मेवाड़ शैली का, कोटा शैली का, किशनगढ़ शैली का। युद्धकांड की अगर बात होती है सही जवाब क्या होता है? युद्धकांड के लिए मेवाड़ शैली बनता है सही जवाब, तो सी के साथ आपको आंसर्स लगाना होगा। C is the right answers. अगला क्वेश्चन 125 नंबर आपके स्क्रीन पे आपसे पूछा जा रहा है, चंडीगढ़ के मशहूर रॉक गार्डन, रॉक गार्डन को किसने डिजाइन किया था? नाम दिया गया नेकचंद सैनी ने, एडवर्ड लुटियंस ने, ली कार्बूजियर ने या फिर चार्ल्स कोरियो ने। आपको बताना है रॉक गार्डन को किसने डिजाइन किया। जब पूरा रॉक गार्डन नेकचंद सैनी ने ही बनाया तो वो डिजाइन करने की बात हो चाहे बनाने की बात हो, नेकचंद सैनी ही आंसर्स बनेंगे। First is the right answers होगा, ए के साथ आंसर्स लगाओ। फिर आप बताओ कि ओवरऑल आप।